पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के लिए हुए मतदान के नतीजे 3 दिसंबर को आने वाले हैं, लेकिन फाइनल रिजल्ट से पहले एग्जिट पोल के नतीजे सामने आ गए हैं। एग्जिट पोल के इन नतीजों ने सबको चौंका दिया है और कंफ्यूज भी कर दिया है। शुरुआती रुझानों के मुताबिक जहां कई राज्यों में Congress क्लीन स्वीप करती हुई नजर आ रही थी, वहीं एग्जिट पोल के नतीजे आने के बाद स्थिति पूरी तरह से बदल गई है। तो चलिए ग्राफिक्स के जरिए फाइनल रिजल्ट से पहले आपको 3 राज्यों का हाल बताते हैं और जानते हैं कि किस राज्य में कौन सरकार बनाने जा रहा है। सबसे पहले बात राजस्थान की। राजस्थान में India Today Axis My India के मुताबिक Congress को 86 में से 106 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं BJP को 80 से 100 और अन्य को 9 से 18 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। TV9 poll start के मुताबिक Congress को 90 से 100, BJP को 100 से 110 और अन्य को 5 से 15 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। जन की बात के मुताबिक Congress को 62 से 85, BJP को 100 से 122 और अन्य को 14 से 15 सीटें मिल रही है। वहीं टाइम्स now ETG के मुताबिक Congress को 56 से 72, BJP को 108 से 128, अन्य को 13 से 21 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं पीपल्स पल्स के मुताबिक Congress को 73 से 95, BJP को 95 से 115 और अन्य को 5 से 12 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं दैनिक भास्कर के मुताबिक Congress को 85 से 95, BJP को 98 से 105 और अन्य को 10 से 15 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। यानी राजस्थान में BJP की सरकार बनती हुई नजर आ रही है।
एग्जिट पोल कुछ भी आओ, देखिए एग्जिट पोल कुछ भी आए, सरकार Congress की बनेगी राजस्थान के अंदर। पांचों राज्यों में BJP कहीं नहीं आ रही है।
मुझे यकीन है कि अगर कोई एग्जिट पोल वाले उनसे पूछने भी आए होंगे तो जनता ने कुछ खास बताया नहीं होगा, लेकिन जो करंट है जनता के अंदर वो परिवर्तन का है और एक पूर्ण बहुमत की सरकार, एक प्रचंड जीत के साथ भारतीय जनता पार्टी सरकार बना रही है, ये निश्चित है।
वहीं बात अगर छत्तीसगढ़ की करें तो छत्तीसगढ़ में India Today Axis My India के मुताबिक Congress को 40 से 50, BJP को 36 से 46 और अन्य को 1 से 5 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। टाइम्स now ETG के मुताबिक Congress को 48 से 56, BJP को 32 से 40 और अन्य को 2 से 4 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं दैनिक भास्कर के मुताबिक Congress को 46 से 55, BJP को 35 से 45 और अन्य को 0 से 10 मिलती हुई नजर आ रही है। एबीपी सी वोटर के मुताबिक Congress को 41 से 53, BJP को 46 से 48 और अन्य को 0 से 4 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं रिपब्लिक टीवी मेट्राइज के मुताबिक Congress को 57, BJP को 34 से 42 और अन्य को 0 से 2 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं न्यूज़ 24 टुडेज चाणक्य के मुताबिक Congress को 57, BJP को 33 और अन्य को 0 सीट मिलती हुई नजर आ रही है। जन की बात के मुताबिक Congress को 42 से 53, BJP को 34 से 45 और अन्य को 0 से 3 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं TV9 pole start के मुताबिक Congress को 40 से 50, BJP को 35 से 45 और अन्य को 0 से 3 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। यानी छत्तीसगढ़ में मुकाबला कांटे का है, लेकिन Congress का पलड़ा यहां भारी नजर आ रहा है।
भाई 6-7 सर्वे हुए हैं, किसी के आंकड़े मिलते जुलते नहीं है, है ना। और ये है कि हमने लक्ष्य 75 पार का रखा था, हम उसी के आसपास रहेंगे।
सीटों को यदि एनालिसिस किया जाए तो उससे बड़ा स्पष्ट होता है कि भारतीय जनता पार्टी और ज़्यादा सीटों में जीतेगी और कहीं न कहीं 52 से 55 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी बढ़त लेकर स्पष्ट बहुमत से छत्तीसगढ़ में सरकार बनाने जा रही है।
वही बात अगर Madhya Pradesh की करें तो Madhya Pradesh के एग्जिट पोल के नतीजों ने सबको चौंका दिया है। India Today Axis My India के मुताबिक Madhya Pradesh में Congress को 68 से 90 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं BJP को प्रचंड बहुमत मिलता हुआ नजर आ रहा है। BJP को 140 से 162 और अन्य को 0 से 3 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं जन की बात के मुताबिक Congress को 102 से 125, BJP को 100 से 123 और अन्य के खाते में 0 से 5 सीटें जाने का अनुमान है। वहीं TV9 pole star के मुताबिक Congress को 111 से 121, BJP को 106 से 116 और अन्य के खाते में 0 से 6 सीटें जाने का अनुमान है। वहीं रिपब्लिक टीवी मेट्राइज के मुताबिक Congress को 97 से 107, BJP को 118 से 130 और अन्य के खाते में 0 से 2 सीटें जाने का अनुमान है। वहीं पीपल्स पल्स के मुताबिक Congress को 117 से 139, BJP को 91 से 113 और अन्य के खाते में 0 से 8 सीटें जा रही है। वहीं न्यूज़ 24 चाणक्य के मुताबिक Congress को 74, BJP को 151 और अन्य के खाते में 0 से 5 सीटें जाने का अनुमान है।
देखो, मैंने केवल संभल के बोला था, लेकिन मैंने कई जगह ये कहा कि जिस ढंग से बहनों का स्नेह और प्रेम मिल रहा है और जनता की जैसी भीड़ उमड़ रही है, नतीजे अप्रत्याशित आएंगे, अभूतपूर्व आएंगे।
यानी Madhya Pradesh में एक तरफा मुकाबला देखने को मिल रहा है और यहां पर BJP प्रचंड बहुमत हासिल कर रही है। तो ये थे राजस्थान, छत्तीसगढ़ और Madhya Pradesh के एग्जिट पोल के नतीजे। इन आंकड़ों से जहां Congress की थोड़ी टेंशन बढ़ गई है, तो वहीं BJP खेमे में थोड़ी खुशी नजर आ रही है। अब एग्जिट पोल के ये नतीजे फाइनल रिजल्ट से कितना मेल खाएंगे, ये तो 3 दिसंबर को ही पता चल पाएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ताज़ा अपडेट के लिए बन रहे वनइंडिया हिंदी के साथ।